प्रणाम। पिछले शनिवार के एपिसोड में हमने देखा कि रुद्र भैरव जी की साधना कैसे करते हैं। आज इस एपिसोड में हम जो सातवें स्थान पे विराजमान है ऐसे क्रोध भैरव जी के बारे में बात करने वाले हैं। क्रोध भैरव जी की साधना अगर आप करना चाहते हैं तो सबसे पहले उनके नाम में ही क्रोध ये शब्द का अर्थ आपको पता चल ही गया होगा। तो जब कभी साधक ये क्रोध भैरव जी की साधना करते हैं तो उनमें क्रोध बढ़ने की संभावना ज़्यादा रहती है। क्रोध भैरव जी की साधना जो तंत्र मंत्र सीख रहे हैं या तंत्र मंत्र की साधना करते हैं, ऐसे लोग, ऐसे साधक ज़्यादा भगवान क्रोध भैरव की साधना करते हैं। शिव का सबसे उग्र स्वरूप अगर कोई माना गया है तो वो है क्रोध भैरव। अगर आप उनकी प्रतिमा देखेंगे तो उनके चेहरे पे भी क्रोध दिखाई देता है। तो ऐसे ये क्रोध भैरव जी की साधना अगर आप करना भी चाहते हैं तो उसके लिए आप एकांत में जाके ही ये साधना कीजिएगा। क्योंकि जब मैंने अपने गुरु से चर्चा की थी कि उन्होंने क्रोध भैरव जी की साधना कब की और कैसे की, तो उन्होंने बोला था कि उनके जो गुरु थे नाथ संप्रदाय के, उन्होंने भी यही चीज़ बोला था कि जब कभी बेटा तुम क्रोध भैरव जी की साधना करो तो अपने परिवार से दूर जाके वो साधना करना, क्योंकि वो साधना उग्र है। आपके स्वभाव में काफ़ी बदलाव आने वाले हैं, तो जो बदलाव आपके स्वभाव में आने वाले हैं उससे आपके जो परिवार वाले हैं उनको कोई उसका कष्ट ना हो। ऐसा नहीं है कि आप बहुत ही उग्र हो जाने वाले हैं, आपको बहुत ही क्रोध आएगा, ऐसा नहीं है। लेकिन कभी-कभी कुछ साधनाएं जो उग्र होती है वो हमें एकांत में जाके ही करना चाहिए, क्योंकि जो मंत्र पठन हम करते हैं उसके वाइब्रेशन से हमें ताकत आती है। वो जो ताकत हम इकट्ठा कर रहे होते हैं वो प्रोसेस में हमें एकांत की ज़रूरत है। हमारा मन शांत रहे, हम एक जगह पर बैठ के अच्छे से साधना कर सके, इसीलिए ऐसी जो उग्र साधनाएं हैं वो आप का तो मंदिर में जाके या एकांतवास में जाके कर सकते हैं। काफ़ी धार्मिक ग्रंथों में क्रोध भैरव जी की साधना के काफ़ी अलग-अलग स्वरूप बताए गए हैं। उसमें ऐसे लिखा भी गया है कि ये साधना पहले के ऋषि मुनि तो जंगल में रह के ही वे साधना करते थे, उनके व्रत करते थे। तो धार्मिक ग्रंथों में यही कहा गया है कि क्रोध भैरव जी की साधना जंगल में जाके जो तंत्र मंत्र करते हैं वे तो स्मशान में जाके भी ये क्रोध भैरव जी की साधना करते हैं। अगर आप कभी देखते होंगे जब कुंभ का मेला होता है तो आपने काफ़ी नाथ संप्रदाय के साधु भी देखे होंगे, काफ़ी भस्म का परिधान किया होता है उन्होंने। तो ऐसे जो साधक हैं, जो नाथ संप्रदाय के लोग हैं, वे क्रोध भैरव जी की साधना स्मशान में बैठ के करते हैं, क्योंकि भैरव जी का मुख्य अगर कोई स्थान है तो वो है स्मशान। वो स्मशान और हमारे जो योगिनी है, हमारी जो माता जी है माँ पार्वती, उनके जो योगिनी स्वरूप हैं वो सारी योगिनी के वो स्वामी माने गए हैं। तो ऐसे क्रोध भैरव जी की साधना आप एकांतवास में जाके कीजिए। क्रोध भैरव जी की साधना कैसे करनी है तो उसका मंत्र है। काफ़ी अलग-अलग मंत्रों के बारे में लिखावट की गई है, लोगों ने उसका अनुष्ठान भी किया है। लेकिन अगर आप नाथ संप्रदाय के नहीं हैं और आप साधना करना चाहते हैं क्रोध भैरव की, तो आप जो काल भैरव जी का मंत्र है, तो मंत्र वो कैसा है? ओम राम रीम रूम रुद्रमूर्तये काल भैरवाय नमः। क्योंकि ये सारे भैरव एकत्रित हैं, अष्ट भैरव हैं, तो आप क्रोध भैरव जी की अगर साधना कर रहे हैं तो आप ये मंत्र का पठन कर सकते हैं। तो हमारे क्रोध भैरव जी की साधना आप कौन से दिन शुरू कर सकते हैं? तो पूर्णिमा के दिन, अमावस्या के दिन या रविवार के दिन भी आप ये शुरू कर सकते हैं। जब कभी आप क्रोध भैरव जी की साधना शुरू करेंगे तो उससे पहले अगर आपके पास उनकी प्रतिमा है तो उसकी स्थापना कीजिए। आप जहाँ भी ये साधना करना चाहते हैं या करने के लिए जाने वाले हैं, वो जगह बहुत ही स्वच्छ होनी चाहिए, एकांतवास होना चाहिए। और जब आप साधना शुरू करेंगे उससे पहले आप, अगर आपके पास गंगा जल है तो अपने चारों तरफ उसका छिड़काव कीजिए, वातावरण शुद्ध कीजिए, वो भूमि शुद्ध कीजिए, क्योंकि कोई भी अनुष्ठान करने से पहले वातावरण और भूमि शुद्ध करना बहुत ही ज़रूरी है। जब साधना शुरू करेंगे तो जैसे मैं हमेशा अपने एपिसोड में कहती हूँ कि सबसे पहले आप गणेश जी की साधना कीजिए, अपने गुरु मंत्र लिया है तो उसकी साधना कीजिए, उसके बाद भगवान शंकर यानी ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ये मंत्र का एक माला कीजिए और फिर उसके बाद हमारे भगवान क्रोध भैरव जी की साधना की शुरुआत कीजिए। आप उसकी ग्यारह माला कर सकते हैं, इक्कीस माला कर सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों को ऐसा हो सकता है कि मैं इतनी माला नहीं कर सकता, तो अगर आप रोज़ एक माला भी करते हैं तो भी चलेगा, क्योंकि काल भैरव जी की यानी हमारे जो क्रोध भैरव हैं उनकी साधना का समय है रात को नौ बजे से लेके बारह बजे तक। तो अगर आप मंत्र पठन करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, या फिर उनकी एक माला भी अगर आप करते हैं फिर उसका अनुष्ठान आप पाँच दिन, सात दिन, ग्यारह दिन, इक्कीस दिन, इकतीस दिन कर सकते हैं।
जितना आपको करने की चाह है कि मैं ये इतने दिन ये साधना कर सकता हूँ, उतने दिन ही निश्चित कीजिए और रोज़ एक माला या ग्यारह माला आप कर सकते हैं। तंत्र शास्त्र में अगर आप क्रोध भैरव जी का वर्णन देखेंगे तो वे श्याम रंग के हैं, उन्हें भी चार भुजाएं हैं, उन्होंने अपने हाथ में गदा ली हुई है। ऐसे बहुत ही सुंदर सा वर्णन शास्त्रों में देखने को मिलता है। उनका अगर आप वाहन देखेंगे तो उनका वाहन है गरुड़। आजकल गरुड़ पक्षी बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, लेकिन अगर आप जब कभी उनकी प्रतिमा लेते हैं या उनकी प्रतिमा देखते हैं तो जहाँ क्रोध भैरव जी खड़े हैं उनके पास में ही गरुड़ पक्षी देखने को मिलता है, यानी उनकी भी प्रतिमा है। गरुड़ यानी वो विष्णु स्वरूप भी है, क्योंकि विष्णु जी ने भी गरुड़ पक्षी को काफ़ी स्थान दिया हुआ है। तो जब आप कभी क्रोध भैरव जी की साधना करते हैं तो आपको वस्त्र परिधान करने हैं नीले रंग के, आसन भी आपको नीले रंग का ही लेना है। पूजा अगर आप करते हैं क्रोध भैरव जी की तो उन्हें भोग कौन सी चीज़ का लगाना है, तो उन्हें अनार रख सकते हैं फल में, उन्हें बर्फ़ी रख सकते हैं, उनको पेड़े रख सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा जब आप प्रतिमा की जब पूजा करते हैं तो उन्हें चमेली का इत्र भी लगा सकते हैं उनकी प्रतिमा को। या आप जब खुद साधना करने के लिए बैठेंगे तो आप चमेली का इत्र का इस्तेमाल कर सकते हैं, उसे अपने शरीर पे लगाइए। या आप जो भी कोई माला लेंगे, रुद्राक्ष की लेंगे या फिर स्फटिक की माला लेंगे, तो वो माला को पहले चमेली के अत्र में अगले दिन भिगो के रखिए। तो वो जो आपने माला भिगो के रखी है उसे दूसरे दिन निकालिए, उसे अच्छे से साफ कीजिए और वो माला के ऊपर आप क्रोध भैरव जी का जो मंत्र हमने बताया है उसकी साधना कीजिए। उन्हें चमेली का इत्र बहुत ही प्रिय है, तो जो हमारे क्रोध भैरव जी को प्रिय है ऐसी अगर चीज़ हम करते हैं तो उनकी प्रसन्नता और उनकी कृपा हम पे बनी रहती है। क्रोध भैरव जी की साधना हमें क्यों करनी चाहिए? तो जब हमारे जैसे साधक कोई परेशानी में है या किसी संकट में भी फंसे हुए हैं, कभी-कभी कुछ लोग बहुत ही संकट में होते हैं, जल्दी से उसमें से बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिलता है, बहुत ही फंसे हुए हैं, तो ऐसे साधक अगर क्रोध भैरव जी की साधना करते हैं तो क्रोध भैरव जी की कृपा दृष्टि उनके ऊपर हमेशा बनी रहती है और आप जल्दी से सारी परेशानियों से मुक्त हो सकते हैं। तो हर परेशानी में से मुक्त होने के लिए, हर समस्या से दूर होने के लिए हम क्रोध भैरव जी की साधना कर सकते हैं। तो आप ये क्रोध भैरव जी की साधना एकांतवास में जाके कीजिए। जैसे मैंने कहा है वैसे हर चीज़ का अच्छे से ध्यान रखिए, वो सारी चीज़ें अपने साथ ले जाइए और अच्छे से पहले भूमि शुद्ध कीजिए, वातावरण शुद्ध कीजिए, यानी जो भी आप मंत्र साधना करने वाले हैं वो सारे मंत्र के वाइब्रेशंस आपको मिलेंगे।
क्रोध भैरव जी की साधना आप जब कभी करेंगे तो आपको थोड़ा सा चिड़चिड़ापन बढ़ेगा, ऐसा आपको खुद को महसूस होगा। आप काफ़ी जल्दी क्रोधित हो रहे हैं, आपको गुस्सा आ रहा है, ऐसा आपको होगा, क्योंकि वो साधना उग्र साधना है, तो ये चीज़ तो आपके साथ होने ही वाली है। लेकिन शांत बैठिए, ज़्यादा बोलिए नहीं। अब जब कभी कोई भी अनुष्ठान कर रहे हैं, भैरव जी का कर रहे हैं या फिर भगवान शंकर का कर रहे हैं, कोई भी देवी देवता का जब हम अनुष्ठान करते हैं तो उसमें नियम का आचरण एक ही करना है कि कम बोलना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा बोलते हैं तो उससे आपकी एनर्जी वेस्ट होती है। यानी जो भी आपने ताकत कमाई है, जो भी मंत्र की साधना से आपको एनर्जी मिली है, वो आपके बातों के द्वारा निकल के वो एनर्जी आपसे दूर होती है, धीरे धीरे कम होने लगती है। तो अनुष्ठान के दरमियान आपको कम बात करनी है, शांत बैठना है। और दूसरा एक नियम है कि दोपहर के समय सोना नहीं है। जब हम अनुष्ठान करते हैं तो दोपहर के समय हमें निद्रा करनी नहीं है। आप शांत बैठे रहिए, कुछ पढ़िए और चीज़ें करिए, लेकिन सोना नहीं है दोपहर को। ये नियम आपको ज़रूर इसका आचरण कीजिए। तो ऐसे हमारे ये क्रोध भैरव जी की साधना आप कहीं भी जाके कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप इसकी साधना करते हैं तो जल्दी आपको परेशानियों में से आप बाहर निकल जाएंगे। मुझे लगता है मैंने अच्छे से आपको बताया है कि इसकी साधना कैसे करनी है, भोग कौन सा लगाना है, कौन सी माला लेनी है, कौन सा मंत्र है, वस्त्र कौन सा परिधान करना है। भैरव जी की कृपा आप पे बनती है तो आपको गरुड़ पक्षी दिखाई भी दे सकता है, तो उसे नमस्कार कीजिएगा, उसे भी प्रणाम कीजिएगा ताकि आप पे उसकी कृपा बनी रहे। तो ऐसा ही हमारा क्रोध भैरव जी का अनुष्ठान है, आप इसे कीजिए और सारी परेशानियों से जल्दी से जल्दी छुटकारा पाइए। तो मिलते हैं हम अगले शनिवार, तो जो हमारे आठवें स्थान पे विराजमान है, जो हमारे अष्ट भैरव में से एक है, ऐसे भैरव जी की साधना को लेके। तो तब तक आप अपने घरों में सुरक्षित रहिए। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो से ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। अगर आपके घर परिवारों में कोई परेशानी में अटका हुआ है या कोई संकट में है तो ऐसे व्यक्ति को भी ये अनुष्ठान के बारे में बताइए ताकि वो भी जल्दी से मुक्त हो जाए। ऐसे ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। व्हाट्सएप का क्रमांक दिया है, उसके ऊपर भी आप अगर आपका कोई प्रश्न है तो मुझे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए धन्यवाद। ओम राम ह्रीं ह्रूं रुद्रमूर्तये कालभैरवाय नमः। ॐ रां ह्रीं ह्रूं रुद्रमूर्तये कालभैरवाय नमः।
रां ह्रीं ह्रूं रुद्रमूर्तये कालभैरवाय नमः। ॐ रां ह्रीं ह्रूं रुद्रमूर्तये कालभैरवाय नमः। ॐ रां ह्रीं ह्रूं रुद्रमूर्तये कालभैरवाय नमः।